Welcome back guys, स्वागत है आपका एक बार फिर से MSC maths क्लासेज के यूट्यूब चैनल पे। प्यारे साथियों, अभी आपने फरवरी में और जनवरी के अंदर उनतीस जनवरी से लेकर के और फरवरी के आठ फरवरी तक सेमेस्टर फ़र्स्ट की परीक्षा जो है BA BSc BCom part first के छात्रों ने दी, जिनका एक नोटिफिकेशन शेखावाटी यूनिवर्सिटी के द्वारा पहले जारी किया गया था और उसमें ये कहा गया था कि 24 फरवरी तक आपको जो है आपका रिजल्ट बता दिया जाएगा, डिक्लेयर कर दिया जाएगा। लेकिन आज उनतीस फरवरी हो चुकी है, अभी तक जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर नहीं किया गया है। तो इसके संबंध में जो कॉलेज होती हैं अपनी, उन्होंने शेखावाटी यूनिवर्सिटी ने यूनिवर्सिटी से जवाब मांगा। तो जवाब के फलस्वरूप शेखावाटी यूनिवर्सिटी ने यहाँ पर तकरीबन थर्टीन कॉलेज ऐसे बताए हैं जिन्होंने अपना अनापत्ति प्रमाण पत्र जो है वो जमा नहीं करवाया है। अनापत्ति प्रमाण पत्र जमा नहीं करवाने के कारण आपका जो रिजल्ट है वो अभी तक घोषित नहीं हुआ है। तो इसमें जैसे कि झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट की अगर अपन बात करें तो तीन कॉलेज जो हैं वो झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट के हैं, बाकी सभी कॉलेज जो हैं वो सीकर डिस्ट्रिक्ट से यहाँ पे बिलोंग करते हैं। एक कॉलेज और है महेंद्र महाविद्यालय इस्लामपुर झुंझुनू, इसने भी अभी अनापत्ति प्रमाण पत्र जो है वो जमा नहीं करवाया है। अनापत्ति प्रमाण पत्र जो है यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मोटी मोटी लाइनों में लिखा हुआ है कि प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा प्रारंभ या पूर्ण होने तक राज्य सरकार से अनापत्ति प्रमाण पत्र प्राप्त कर विश्वविद्यालय को जमा करवा दिया जाएगा, अन्यथा हमारी संस्था के छात्र छात्राओं को विश्वविद्यालय द्वारा स्वयं पाठी घोषित किया जाएगा। स्वयं पाठी का मतलब आप समझते होंगे, जो कि प्राइवेट विद्यार्थी होते हैं उनको ही स्वयं पाठी बोला जाता है। और अन्य किसी भी प्रकार की विधिक कार्रवाई के लिए हमारी ही संस्था जिम्मेदार रहेगी। इस तरीके से उनको लिख करके, कॉलेज वाले जो होते हैं उनको इस तरीके से लिख करके और विश्वविद्यालय यानी कि यूनिवर्सिटी को जमा करवाना पड़ता है। लेकिन ऐसा जो है इन थर्टीन कॉलेज ने नहीं किया है, ये अनापत्ति प्रमाण पत्र विश्वविद्यालय को जमा नहीं करवाया है, जिसके कारण जो रिजल्ट है वो नहीं डिक्लेयर हो पाया है। ओके, तो जैसे ही ये जमा करवा दिया जाएगा उसके बाद में रिजल्ट जो है वो घोषित कर दिया जाएगा। अगर आप भी इन कॉलेज के अंदर यानी B A B S C B com part first के विद्यार्थी अगर इन थर्टीन कॉलेज में अगर आप पढ़ते हैं तो आप अपने कॉलेज वालों से जाकर के ये बात बोल सकते हैं। आप क्यों बोल सकते हैं? आप ऐसा इसलिए बोल सकते हैं क्योंकि अगर आप रेगुलर हैं और कॉलेज वालों ने अनापत्ति प्रमाण पत्र जमा नहीं करवाया है तो फिर आप प्राइवेट छात्र की कैटेगरी में आ जाओगे, ऐसा यूनिवर्सिटी ने साफ साफ बोल दिया है। तो उम्मीद करता हूँ दी हुई जानकारी आपको समझ आई होगी। फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you so much, have a good day.